हर कोई चाहता है हमारा चेहरा खूबसूरत हो, हमारा चेहरा बे, बेदाग हो, हमारे चेहरे पर जल्दी रिंकल्स नहीं आए, झुर्रियाँ ना आए, हमारी स्किन टाइट बनी रहे, सत्तर की उम्र में भी हम तीस के दिखाई दें। मैं खुद आज फिफ्टी एट ईयर की हूँ दोस्तों और मेरे चेहरे पर ऐसे कोई ख़ास रिंकल्स नहीं है। पिगमेंटेशन की परेशानियाँ ज़रूर थी जो कि काफ़ी हद तक मैंने क्योर करी है। आज आपके लिए बस वही घरेलू नुस्खा लेकर आई हूँ दोस्तों जो कि हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। झाइयाँ, झुर्रियाँ, चेहरे के सारे दाग धब्बे आसानी से दूर करेगा ये घरेलू नुस्खा। सबसे पहले इसके लिए हम बनाएँगे एक अच्छा बेहतरीन सा स्क्रब बनाएँगे ताकि हमारे हाथ पैरों से, हमारे चेहरे गर्दन से सारे डेड सेल रिमूव हो सके। राइस फ्लोर लिया है, यहाँ पर मैंने चावल का आटा लिया है। कोई सा भी चावल आप लोग खाते हैं ना, उस चावल को ग्राइंडिंग जार में डालिए, ग्राइंड करिए, छानिए और उसका फाइन पाउडर बना लीजिए। वैसे तो राइस फ्लोर मार्केट में भी आता है, मैंने बाज़ार का चावल का आटा लिया है। एक टमाटर को अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है, आप चाहें तो टमाटर को कद्दूकस कर सकते हैं। साथ ही इसमें कुछ बूंदें नींबू के रस की ज़रूर डालें। नींबू का रस जो होता है वो तेज़ी से झाइयों को, पिगमेंटेशन मेलाज्मा को, दाग धब्बों को हटाने का काम करता है, इसलिए मैंने कुछ बूंदें नींबू के रस की डाली है। अगली चीज़ यहाँ पर चावल का आटा। राइस फ्लोर हमारे स्किन को टाइट करता है, जल्दी हमारे त्वचा पर झुर्रियाँ नहीं आती, रिंकल्स नहीं आते, हमारे स्किन को लूज़ होने नहीं देता चावल का आटा। अगली चीज़ यहाँ पर लिया है दो बड़े चम्मच एकदम गाढ़ा दही। ज़रूरत पड़ेगी तो और दही डालेंगे, पहले सब चीज़ों को आप मिक्स कर लीजिए। दही जो होती है पोषक तत्वों का भंडार है दही। दही में protein, vitamin C, vitamin D ढेर सारे पोषक तत्व होते हैं। हमारे स्किन को नरिश करता है दही का पैक, स्किन को मॉइस्चराइज करता है, हमारी त्वचा में से सूखेपन की समस्या को दूर करता है। कई बार हम लोग ठीक तरह से क्रीम नहीं लगाते, सूखेपन के कारण भी उम्र से पहले हमारे स्किन पर झुर्रियाँ आने लगती हैं, रिंकल्स आने लगते हैं, इसलिए दही का पैक जरूर लगाएँ। और सबसे पहले रिंकल्स का प्रभाव, झुर्रियों का इफेक्ट हमारे हाथों पर दिखाई देता है, क्योंकि हाथ पूरे समय पानी में ही रहते हैं, कुछ ना कुछ घर का काम रहता है, सबसे ज़्यादा पानी हाथों पर ही लगता है। चेहरे पर तो फिर भी हम लोग बहुत सी क्रीम लगा लेते हैं, परंतु हाथों पर बहुत से लोग ऐसे हैं जो नहीं लगा पाते हैं, दिन भर काम रहता है। तो सबसे पहले हम हाथों पर बहुत अच्छा स्क्रब करेंगे ताकि हमारे हाथों में जो भी डेड सेल है, जो भी हमारी त्वचा के ऊपर मृत कोशिकाएं हैं, वो अलग हो सके। चावल के बारीक बारीक से जो दाने हैं, कण हैं, वो एक स्क्रब के जैसा काम करेंगे। सारी गंदगी मैल बाहर निकलेगा। दही आपके स्किन को हाइड्रेट करेगा ताकि आपके स्किन पर जल्दी झुर्रियाँ आने ना पाए। तो ये तो हो गया हमारा स्क्रब दोस्तों। इसके बाद मैं आपको ना आज इस वीडियो में एक बहुत ही बढ़िया लोशन बनाना बताऊंगी। एक ऐसा आप सोच सकते हैं, एक ऐसा सीरम बना बता रही हूँ जो आपकी त्वचा पर से झुर्रियों को तुरंत ही गायब कर देगा। रोज़ रात को इसे सोते समय ज़रूर लगाएं आप।
रात को लगाएँ, क्योंकि नारियल के तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, दिन में लगाएँगे ना तो आपको पसीना आएगा नारियल के तेल से, फिर ये रेमेडी उतना अच्छा वर्क नहीं करेगी, रात को सोते समय लगाना है। गाजर लिया है, गाजर में ढेर सारे विटामिन होते हैं, पोषक तत्वों का भंडार होता है गाजर कैरेट। गाजर का आधा हिस्सा लिया है जिसे मैंने ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लिया है और अब इसमें मिलाना है आपको एक छोटा कटोरी भरकर नारियल का तेल, कोकोनट ऑयल। नारियल के तेल में कुछ ऐसे फैटी एसिड होते हैं जो हमारे स्किन को सॉफ्ट बनाते हैं, हमारे स्किन को मॉइस्चराइज करते हैं। इसके अलावा कोकोनट ऑयल हम जब त्वचा पर लगाते हैं तो ये हमारे स्किन पर कोलेजन के स्तर को बढ़ाता है, जिससे हमारी त्वचा पर जल्दी झुर्रियाँ नहीं पड़ती। तो गाजर, ग्रेटेड गाजर में मैंने नारियल का तेल डाला है। दो दिन के लिए आप इसे चाहें तो थोड़ी गर्म जगह पे रखें, आप धूप में रख सकते हैं या गर्म पानी से भरे हुए किसी बर्तन के ऊपर आप इसे रखें, ताकि गाजर का ज़्यादा से ज़्यादा जूस एक्सट्रैक्ट हो सके, इसकी गुडनेस इस ऑयल में आ जाए। इसके बाद आप देखिए ये इतना कमाल का है दोस्तों, मैंने इसे इस्तेमाल किया है और मुझे इतना अच्छा रिजल्ट मिला, तभी मैंने सोच लिया था आपके लिए मैं ये वीडियो ज़रूर लाऊंगी। तो इसका एप्लीकेशन मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगी, तब तक के मैं आपको दूसरा पैक बनाना भी बता दे रही हूँ जिसे आपको रात को लगाना है। आप गाजर नारियल का तेल नहीं लगा पा रहे हैं, नहीं बना है, तो आप क्या करिए, एलोवेरा जेल ले लीजिए। जो सी भी कंपनी का आप लोग इस्तेमाल करते हैं, दो चम्मच एलोवेरा जेल में एक विटामिन ई ऑयल का कैप्सूल डालना है आपको। विटामिन ई ऑयल आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा, बहुत अच्छा होता है हमारे स्किन और बालों के लिए। विटामिन ई ऑयल सबसे अच्छा होता है, त्वचा पर जल्दी झुर्रियाँ नहीं आएंगी। तो ये लोशन लगा सकते हैं आप रात को सोते समय, या एक बादाम का तेल बनाना बता रही हूँ। आप तीनों में से कोई भी एक चीज़ रात को सोते समय लगाना है आपको। पंद्रह दिन लगा के देखें, चेहरे से झाइयाँ, झुर्रियाँ, दाग धब्बे, ये सारी परेशानियाँ दूर होंगी। सत्तर की उम्र में तीस के दिखाई देंगे, जैसा कि सभी चाहते हैं कि बुढ़ापा जल्दी ना आए, चेहरे पर झुर्रियाँ ना आए और हम कम उम्र के दिखें, मतलब जवां दिखें। तो आप भी ऐसी दवा ढूंढ रहे हैं ना, तो तीनों में से कोई एक दवा बना लीजिए। बादाम लिए हैं, दो बादाम को बारीक टुकड़ों में काटा है, साथ में डाला है मैंने नारियल का तेल। आप यहाँ ऑलिव ऑयल भी डाल सकते हैं। और बादाम के तेल को भी आप दो दिन के लिए धूप में रख सकते हैं या गर्म पानी से भरे बर्तन के ऊपर भी रखें। उसके बाद इस तेल को रात को सोते समय चेहरे पर लगाना। सबसे पहले यहाँ पर मैंने जो गाजर और नारियल का तेल का जो लोशन बनाया है दोस्तों, उसे सबसे पहले मैं छान रही हूँ। अच्छी तरह से चम्मच से दबाते हुए छान लें ताकि गाजर की जो भी गुडनेस है वो सारी चीज़ें, दो दिन से ये धूप में पड़ा हुआ था, या गर्म पानी से भरे बर्तन पे रख सकते हैं, नहीं टाइम है तो परेशान ना होइए। और इस तरह से देखिए मैं इसे दबाती जा रही हूँ। ये जो सीरम बना है, ये जो मैजिकल ऑयल बना है, जो आपको लंबे समय तक जवां बना कर रखेगा। आप अगर किसी ऐसी चीज़ की तलाश कर रहे हैं ना जो चेहरे को खूबसूरत बना दे, तो ये वही चीज़ है। गाजर का रस बहुत फ़ायदा, रोज़ रोज़ हम लोग गाजर का रस नहीं निकाल सकते, इसलिए मैंने इसमें नारियल का तेल इस्तेमाल किया है ताकि आप इसे रोज़ रात को सोते समय अपने दोनों हाथों पर मालिश करते हुए लगाएं। देखिए हाथों की झुर्रियाँ कैसे गायब नहीं होती हैं।
एक कांच की बॉटल में मैंने डाल रही हूँ फ़नल की मदद से और इसके बाद आपको इसे कम से कम आप पंद्रह दिन का बनाएँ, बहुत ज़्यादा ना बनाएँ क्योंकि इसमें गाजर का रस है, ज़्यादा बनाएँगे तो जल्दी ख़राब होने का डर है, इसलिए कम बनाइए। पंद्रह दिन में ये ख़त्म हो जाए, फिर आप इसे बनाएँ। पूरे चेहरे पर ना मालिश करते हुए लगाएँ, गर्दन पर लगाइए, आप देखिएगा चेहरे के साथ ही साथ हमारे नेक पर, हमारी गर्दन पर भी बहुत जल्दी रिंकल्स झुर्रियाँ आने लग जाती हैं। चेहरे पर लगाएँगे, होठों के ऊपर भी आप इसे लगाएँ, होठों का फटना बंद होगा, होठ, होठों में गुलाबीपन आना शुरू होगा। आंखों के चारों ओर काले घेरे पर भी लगाएं, आप देखेंगे आंखों के आसपास की जो झुर्रियाँ आ रही हैं, फाइन लाइंस की प्रॉब्लम है, वो सारी दूर होंगी। अब उम्र के प्रभाव, उम्र के उम्र के पड़ाव को हम रोक नहीं सकते, हम सत्तर के हैं तो वही सत्तर के ही रहेंगे, परंतु फिर भी हम कोशिश कर सकते हैं हम चालीस के दिखें, मतलब हम जवां दिखें। मैं खुद भी इसे लगाती हूँ और मुझे इतना अच्छा रिजल्ट मिला, आप देख सकते हैं। इसलिए आज 58 ईयर की उम्र में भी कोई ख़ास मेरे चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं हैं। और पूरे चेहरे पर लगाइए, आँखों के चारों तरफ इस मैजिकल जो मैंने आपको ये बनाया है टॉनिक, स्किन टॉनिक, इसे ज़रूर लगाएं आप लोग। सोते समय लगाइए हाथों पर, सारी झुर्रियाँ गायब हो जाएंगी। चेहरे पर झाइयाँ, पिगमेंटेशन है, गाजर का रस पिगमेंटेशन को तेज़ी से रिमूव करता है। दोनों हाथों पर लगाएं, देखिए हाथों में अगर झुर्रियाँ आई ना वो भी गायब हो जाएंगी और आपके हाथ भी खूबसूरत हो जाएंगे। आपकी स्किन को लाइटन और ब्राइटन करेगा, साथ ही साथ चेहरे पर चमक आएगी। तो मेरे परिवार को वीडियो जरा भी अच्छा लगा हो ना तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट जरूर करें।